हेलो फ्रेंड, मैं रंजीत आज आपके लिए लेके आया हूँ Pharmaceutical jurisprudence का सेकंड पार्ट शेड्यूल का फ्रेंड, जो कि हमने फर्स्ट पार्ट में अपने शेड्यूल देखा था। तो फ्रेंड शेड्यूल पी तक हम देख चुके थे अपना फर्स्ट पार्ट में। अगर वो, अगर आपने वो पार्ट नहीं देखा तो हमारे Pharma Path चैनल के प्लेलिस्ट में जा कर के जीरो jurisprudence के प्लेलिस्ट में जा कर के वो आप देख सकते हैं फ्रेंड। तो फ्रेंड चलिए ज़्यादा देर न करते हुए चलते हैं अपने आगे की टॉपिक्स की ओर और देख लेते हैं कि शेड्यूल पी फर्स्ट के बारे में। तो फ्रेंड यहाँ पे जैसे कि शेड्यूल पी फर्स्ट जो लिखा हुआ है, इसका जो हम ट्रिक यहाँ पे अप्लाई किए हुए हैं, ट्रिक जो है पी फर्स्ट का है। फर्स्ट कहने का मतलब पैकेजिंग साइज ऑफ रिटेलर। इसमें जैसे हम किसी भी प्रोडक्ट को बनाते हैं तो उसका जो सबसे पहला जो काम होता है उसका पैकेजिंग का होता है, उसको किस प्रकार से पैकेजिंग किया जाए, उसका अट्रैक्शन हो कैसे होता है, कस्टमर उसको देख करके अट्रैक्टिव कैसे होता है, इस प्रकार से हम इसको देखते हैं। तो जो है इसका जो ट्रिक हमने अप्लाई किया हुआ है यहाँ पे आप देख सकते हैं, आप यहाँ पे देख सकते हैं इसका जो ट्रिक हमने अप्लाई किया हुआ है वो यहाँ पे ये है पैकेज साइज ऑफ रिटेलर। तो जो शेड्यूल फी फर्स्ट में आता है है packaging size of various drugs. तो ड्रग्स का जो होता है पैकेजिंग इसमें आता है फ्रेंड। वहीं शेड्यूल क्यू की बात कर लीजिए, क्यू क्यू जो हमने ट्रिक अप्लाई किया हुआ है फ्रेंड यहाँ पे कलर कोटेड स्ट्रक्चर। तो आगे लेकर के चलते हैं, जैसे कि कलर कि ड्रग का कलर क्या रहने वाला है, जो कि customer list of permitted drug dye and pigment in soap and cosmetic. कहने का मतलब लिस्ट, एक लिस्ट होती है जो डाई मीन्स होता है स्ट्रक्चर, किसी चीज़ को स्ट्रक्चर देना या उसका डाई जो होता है डाई बनाते हैं उसका। पिगमेंट, पिगमेंट है रिलेटेड है कलर से फ्रेंड, कलर से रिलेटेड है। वहीं सोप या कॉस्मेटिक का जो है कोटेड वगैरह होता है उसमें किस प्रकार से करना है, ये सब सोप और कॉस्मेटिक प्रोडक्ट का जो होता है कलर कोटेड को यहाँ पे कोटेड तो फ्रेंड ऑप्शंस में है, बट जो कलर है और स्ट्रक्चर है ये दोनों शेड्यूल की के क्यू के अंडर में आते हैं फ्रेंड। तो चलिए आगे देख लेते हैं अपने नेक्स्ट शेड्यूल के बारे में। तो यहाँ पे जैसे कि फ्रेंड शेड्यूल आर जो है ये है रिप्रोडक्शन बैरियर, कहने का मतलब रिप्रोडक्शन सिस्टम में बैरियर उत्पन्न करेगा शेड्यूल आर के अंदर में आता है, इसमें कंट्रासेप्टिव आते हैं फ्रेंड। तो जैसे कि यहाँ पर regulation requirement for the contraceptive and other mechanism contraceptive पदार्थ। तो इसमें जो शेड्यूल आर में है फ्रेंड रिप्रोडक्शन, जो हमारा ट्रिक है रिप्रोडक्शन बैरियर, कहने का मतलब जो कि रिप्रोडक्शन में बैरियर उत्पन्न कर, करे उसके लिए हमने अप्लाई किया हुआ है। तो फ्रेंड यहाँ जैसे कि शेड्यूल आपको आगे नेक्स्ट शेड्यूल के बारे में लेकर चलते हैं। यहाँ शेड्यूल यस के बारे में बताया गया है। यहाँ पे जो हमने ट्रिक अप्लाई किया हुआ है फ्रेंड, यहाँ safe of direct manufacturing cosmetic, कहने मतलब सेफ जो सेफ हो और डायरेक्टली मैन्युफैक्चर किया जाए कॉस्मेटिक को, हाँ सुरक्षित किया जाए। और उसके बाद आप इसमें toilet preparation direct manufacturing for cosmetic product. और शेड्यूल टी जो कि है ये इम्पोर्टेंट है, इसमें जो है ट्रीट किया जाता है आयुर्वेदिक सिद्धा और यूनानी ड्रग से रिलेटेड प्रोडक्ट्स से। तो ये जो ट्रिक अप्लाई किया गया है यहाँ regulator requirement and the manufacturing Ayurvedic Siddha Unani जो तीनों मेडिसिन है हमारी, इसके ज़रिए ट्रीट किया जाता है शेड्यूल टी के अंदर। तो फ्रेंड आगे चल लेते हैं, देख लेते हैं schedule U urgent required keeping, कहने का मतलब जब आपको किसी डॉक्यूमेंट की ज़रूरत होती है तो अर्जेंटली रिक्वायर्ड हो जाती है। तो इस ट्रिक के माध्यम से हम देखेंगे कि अर्जेंट रिक्वायर्ड, अर्जेंट रिक्वायर्ड और यहाँ पे जो कि हमने दिखाया शेड्यूल यू में आता है regulation requirement for record keeping, का तो मतलब किसी चीज़ का रिकॉर्ड जो होता है अर्जेंटली हमें किसी डॉक्यूमेंट को अर्जेंटली चाहिए तो इसके लिए हमने ये ट्रिक अप्लाई किया हुआ अर्जेंट रिकॉर्ड कीपिंग। तो इसमें रिकॉर्ड कीपिंग का यूज़ किया जाता है शेड्यूल यू में। और शेड्यूल बी में जो है कि फ्रेंड शेड्यूल बी में है इसमें B I P, B I P company drug patent, कहने का मतलब जो ड्रग पेटेंट आते हैं, ड्रग पेटेंट ये शेड्यूल बी के अंदर है। तो कहने का मतलब कि जो वीआईपी बाहर की कंपनी होती हैं <clears throat> या वीआईपी जो कंपनियां होती हैं वही केवल ड्रग मैन्युफैक्चर करती हैं। तो एक, एक, एक इस प्रकार का ये हमने अप्लाई किया हुआ है ट्रिक। और वहीं शेड्यूल वाई की बात कर लिया जाए तो इसका जो ट्रिक है फ्रेंड, वाई वाई जो है सेम वर्ड है जी का, जिस प्रकार से जी लिखा जाता है उसी प्रकार से वाई लिखा जाता है। तो वाई जो है सेम वर्ड है जी का। तो guideline for the clinical trial, तो इसमें जो क्लिनिकल ट्रायल होते हैं एनिमल्स पे वो शेड्यूल वाई के अंडर में आते हैं। तो आप फ्रेंड इस माध्यम से आप ये याद कर सकते हैं। आगे चलिए देख लेते हैं अपना शेड्यूल जी। तो फ्रेंड इसमें शेड्यूल जी में जो कि है हमारा शेड्यूल जी है drug label must display the text R X drug warning. कहने का मतलब जो कि इसमें जो टेक्स्ट होना चाहिए आर एक्स सिंबल होना चाहिए। और इसमें जो होता है कि हम आपको दिखाना चाहेंगे, drug also comes under the purview of the narcotic drug and psychotropic substance उन्नीस एक्ट 1985। कहने का मतलब जो इसमें जो शेड्यूल एच में जो ड्रग आती हैं वो नारकोटिक और साइकोट्रोपिक ड्रग आती हैं, सब्सटेंस आते हैं, जैसे कोका लीफ, पोपी, हिम्प, ये सब जो हैं ये नारकोटिक मेडिसिन है जो कि इसमें आते हैं, कोडिन वगैरह एक्ट 1985 में आते हैं। तो ये शेड्यूल एच के अंदर में आते हैं जो कि केवल प्रिस्क्रिप्शन देख के ही दिया जाता है। आप किसी कई दवाओं पे जो नारकोटिक दवाएं हमें उसमें शेड्यूल एच फॉर अप्लाई रहता है तो वो आप देख लेंगे फ्रेंड। और जो आगे है फ्रेंड नेक्स्ट शेड्यूल है हमारा, ये भी शेड्यूल एच से रिलेटेड है। तो जो कि शेड्यूल एक्स, शेड्यूल एक्स जो है हमारा, शेड्यूल एक्स जो है वो है all the regulation of the schedule H apply, all the regulation schedule H apply. Schedule H apply जो होता है नारकोटिक एंड साइकोट्रोपिक जो रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर आरएमपी द्वारा लिखा रहता है वही होता है। और drug must be kept under the lock and key, कहने मतलब kept under the lock and key, कहने मतलब ये शेड्यूल यक्स जो होता है इसमें भी नारकोटिक दवाओं से रिलेशन रखता है। और वहीं आगे की बात कर लिया जाए अपने इसमें शेड्यूल जे जो है, शेड्यूल जे में फ्रेंड शेड्यूल जे में है फ्रेंड, हम देखेंगे कि जो इसमें है various disease and condition that is can not be treat, जो जो वेरियस डिजीज़ कई बीमारियां जैसे होती हैं, जैसे टीबी हो गया, मधुमेह हो गया, डायबिटिक हो गया, इन सब का अभी एड्स हो गया, इन सब का टीबी का इलाज तो फ्रेंड उसको रोका जा सकता है, बट जो डायबिटिक पेशेंट होंगे या फिर एड्स के पेशेंट हैं, इनको केवल रोका जाता है, रेगुलेट किया जाता है, बट इसका ट्रीट अभी नहीं है। तो इसमें जो शेड्यूल जे में है, इसमें केवल वही ही डिजीज़ आते हैं। तो फ्रेंड आप समझ जाएंगे कि शेड्यूल जे में जो various disease and condition that can be not treat ये आते हैं फ्रेंड। तो चलते हैं शेड्यूल ले जी के पास। तो इसमें जो है कि फ्रेंड हमारे शेड्यूल जी में आते हैं हार्मोनल, हार्मोनल प्रिपरेशन होता है इसमें, जो कि है मोस्ट इम्पोर्टेंट जो है शेड्यूल जी में ड्रग और हार्मोनल प्रिपरेशन, जो कि हमारे बॉडी फ्लूइड के थ्रू या फिर बॉडी ग्लैंड के थ्रू जो सिक्रेशन होते हैं उन सबसे रिलेशन रखता है ड्रग, जो कि एंड्रोस्टेरोन, प्रोजेस्ट्रॉन न, ये सब जो हार्मोन्स होते हैं, कुछ एड्रेनालिन, ये सब जो हार्मोन्स होते हैं या फिर अमीनो एसिड द्वारा सिक्रेशन जो होता है, उन सबको यहाँ से रिलीज़ किया जाता है। तो ये शेड्यूल जी के अंदर में आते हैं। हार्मोनल प्रिपरेशन किया जाता है जो सिंथेसाइज किया जाता है मेडिकल साइंस में, इन सबसे रिलेटेड रखता है। तो फ्रेंड ये सेकंड पार्ट जो हमारा jurisprudence का था, शेड्यूल का था फ्रेंड, ये अब ख़त्म होते हुए हम अपना jurisprudence का नेक्स्ट टॉपिक लेकर के आएंगे। और हमारे अगर ये वीडियो अच्छी लगा हो तो इसे लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा फ्रेंड। Thank you friend.